क्या राहुल गांधी ने संसद में जो कहा था वो सही था? हिंदू हिंसा नहीं करते, बल्कि भाजपा के कार्यकर्ता हिंसा फैलाते हैं। गुजरात और वाराणसी से ऐसी ही तस्वीरें, वीडियो सामने आ रही हैं जो राहुल गांधी की बातों को पुख्ता कर रही हैं, जो उन्होंने संसद में कहा था। दरअसल राहुल गांधी ने संसद के अंदर कहा था कि नरेंद्र मोदी, भाजपा और आरएसएस हिंदू समाज के ठेकेदार नहीं हैं, हिंदू हिंसा नहीं फैलाते, हिंदू नफरत नहीं फैला सकते हैं और भारतीय जनता पार्टी 24 घंटे नफरत हिंसा फैलाने का काम करती है, हिंसा करती है और इस बार हम बीजेपी को गुजरात में हराएँगे। बस इतनी ही बातों को लेकर, राहुल गांधी के इस बयान को लेकर गुजरात कांग्रेस कार्यालय पर बीजेपी के समर्थकों ने हमला कर दिया। और सिर्फ गुजरात ही नहीं बल्कि वाराणसी में भी कांग्रेस नेता के आवास के बाहर बीजेपी के लोग राहुल गांधी के पुतला फूकने की कोशिश करने लगे, प्रदर्शन करने लगे, जिसको लेकर कांग्रेस के बड़े-बड़े नेताओं ने ट्वीट भी किया है। राहुल गांधी से लेकर प्रियंका गांधी, सुप्रिया श्रीनेत और अजय राय ने ट्वीट करते हुए बीजेपी के कार्यकर्ताओं की हिंसा को कायरता बताया है। राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए कहा है कि गुजरात कांग्रेस कार्यालय पर हुआ कायरतापूर्ण और हिंसक हमला भाजपा और संघ परिवार के बारे में मेरी बात को और ज्यादा पुख्ता करता है। हिंसा और नफरत फैलाने वाले भाजपा के लोग हिंदू धर्म के मूल सिद्धांतों को नहीं समझते। गुजरात की जनता उनके झूठ के पार को साफ देख सकती है और भाजपा सरकार को निर्णायक सबक सिखाएगी। मैं फिर से कह रहा हूं, इंडिया गुजरात में जीतने वाला है। इसके साथ ही सुप्रिया श्रीनेत ने भी ट्वीट करते हुए कहा कि नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने सदन में बीजेपी से कहा, हम आपको गुजरात में हराएँगे। अगले ही दिन बीजेपी और आरएसएस के कायरों ने गुजरात कांग्रेस कार्यालय पर हमला किया। ऐसे ही हिंसक नफरती ढोंगियों से हमारे विराट धर्म को खतरा है। ये हिंदू हो ही नहीं सकते, ये हमारे धर्म और उसके मूल को ही नहीं समझते और ना ही जानते हैं। इंडिया गुजरात जीत कर रहेगा। वैसे प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि लोगों को कपड़ों से पहचान लेंगे, तो अब अपने हिंसक कार्यकर्ताओं को क्यों नहीं पहचान पा रहे हैं? क्यों उनके कपड़े नहीं पहचान पा रहे हैं? क्या इन लोगों को हिंसा फैलाने के लिए, पत्थरबाजी करने के लिए ऑर्डर दिए गए थे, जो प्रधानमंत्री अपने कार्यकर्ताओं पर चुपचाप बैठे हैं? बीजेपी के कार्यकर्ता सिर्फ गुजरात में ही नहीं बल्कि वाराणसी में भी हिंसा फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, राहुल गांधी का पुतला जलाने की कोशिश कर रहे हैं और ऐसे आरोप उत्तर प्रदेश में कांग्रेस अध्यक्ष अजय राय ने भी लगाए हैं। अजय राय ने ट्वीट करते हुए कहा है कि आज मेरे वाराणसी स्थित आवास के बाहर भाजपा के भेजे हुए गुंडे राहुल गांधी का पुतला दहन करने जा रहे थे। राहुल गांधी जी ने ऐसा क्या अपराध किया है? क्या लोकतंत्र में अपना पक्ष बेबाकी से रखना गुनाह है? मेरे परिवार को क्यों टारगेट किया जा रहा है? घर पर पुतला फूकने जाने का क्या मतलब है? स्वच्छ राजनीति में ऐसे गिरी हुई हरकत की कोई भी जगह नहीं है। मोदी जी, जनता की बात जनता की अदालत में कीजिए, परिवार को बीच में लाकर नहीं। इसके साथ ही अजय राय ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी करते हुए कहा कि नरेंद्र मोदी ने बनारस में मंदिर तोड़वाए हैं, इनसे बड़ा हिंदू विरोधी कोई हो ही नहीं सकता। मोदी सिर्फ दिखावे के लिए हिंदुत्व की बात करते हैं। उन्होंने वाराणसी में ना जाने कितने मंदिर तोड़वाए हैं। वैसे जो लोग राहुल गांधी की बातों से ऑफेंड हो रहे हैं, उनकी भावना को ठेस पहुंच रही है, वो जरा ये भी देख लें कि उनके मालिक ने उन्हें पागल बनाकर कितने मंदिरों को तोड़ा है, कितने लोगों को अयोध्या में बेघर किया है। अगर वो लोग ये सब चीजें देख लेंगे तो शायद उनकी अकल पर जो पर्दा पड़ा है वो उठ जाएगा और वो किसी पार्टी के बहकावे में आकर हिंसा फैलाने की जगह सही काम करने लगेंगे। खैर दोस्तों, आप लोगों को कैसी लगी ये वीडियो, हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।